हाय फैमिली, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। टाइटल से तो आप समझ गए होंगे कि यहाँ पे हम बात करने वाले हैं बिटकॉइन करो या मरो। इस चीज़ को समझने के लिए क्यों बिटकॉइन के लिए डू और डाई की सिचुएशन है, समझने के लिए या और बेहतर समझने के लिए चलो शुरुआत एक एग्जाम्पल से करते हैं, आप थोड़ा बेहतर समझ पाओगे। मान लीजिए आप कहीं पे जॉब करते हैं और वो थोड़ी दूर है, जिसको जाने के लिए आपको या तो बस, ट्रेन, गाड़ी, घोड़ा कुछ भी यूज़ करो, आपका किराया या आपका पेट्रोल ज़्यादा लग जाता है जितनी आपकी सैलरी है। क्या आप वहाँ जाना चाहोगे? आप कहोगे छोड़ परे यार, कुछ बचना तो है नहीं, बल्कि जेब से और लग रहा है। तो आप क्या वहाँ नौकरी करोगे या क्या जॉब करोगे? 99% लोग यही बोलेंगे कि नहीं करेंगे। और यही सिचुएशन बिटकॉइन के साथ में हो रही है। अगर यहाँ से बिटकॉइन ने रिकवरी नहीं करी तो Bitcoin Mining के ऊपर खतरा होता है और बिटकॉइन माइनर बहुत इंपॉर्टेंस रखते हैं Cryptocurrency market के अंदर बिटकॉइन को, नेटवर्क को संभालने के लिए। एक डाटा सामने निकल के आया है, आप थोड़ा बेहतर समझ पाओगे, रिसर्च करनी पड़ती है, लेकिन यहाँ पर इसीलिए हम बता रहे हैं कि शायद पंद्रह हज़ार डॉलर से नीचे एक विक तो बन सकती है, लेकिन उससे ऊपर रिकवरी आपको जल्दी ही देखने को मिलेगी। या यहाँ पे पंद्रह सोलह हज़ार डॉलर पे ये क्यों टिकना चाहिए, इसका एक लॉजिक आप समझ पाओगे जब आप इस चार्ट को देखोगे। <clears throat> एक चार्ट निकल के सामने आया हुआ है। अगर आप देखते हो कि Bitcoin Mining के बारे में तो थोड़ा पता है ना आपको, नेटवर्क को संभालने के लिए Bitcoin Mining, अगर नहीं पता है तो थोड़ा मोटा छोटा थोड़ा मोटा समझा देता हूँ कि नेटवर्क को संभालने के लिए Bitcoin Mining होती है और Bitcoin Mining से रिवॉर्ड मिलते हैं बिटकॉइन की फॉर्म में, और इसी की वजह से और उस बिटकॉइन को कमाने के लिए लोग mining करते हैं। और समझ लीजिए पूरा का पूरा नेटवर्क यहाँ पे चलता है क्योंकि उस पर रिवॉर्ड मिल रहा है। अगर मान लो जो आप खर्चा कर रहे हो उससे कम अगर आपको रिवॉर्ड मिलेगा या बिटकॉइन मिलेगा तो क्या आप वो काम करोगे? जैसा मैंने शुरुआत में एग्जाम्पल बताया था, तो एक चार्ट बड़ा इंटरेस्टिंग सामने निकल के आया, आपके साइड पे भी दिख रहा है, और यहाँ पर आपको दिख रहा होगा एक तो डार्क पिंक या ऑरेंज कुछ कह लीजिए आप, और एक लाइट पिंक आपको ये चार्ट दिख रहा होगा। लाइट पिंक जो होती है वो लगभग आपकी प्रोडक्शन कॉस्ट होती है, और यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी कॉस्ट की जो नीचे वाली लाइन दिख रही है वो इलेक्ट्रिसिटी कॉस्ट बनती है। यहाँ पर अगर मान लो आपको बिजली का खर्चा भी ना निकले, प्रोडक्शन कॉस्ट तो छोड़ दो, बिजली का खर्चा भी ना निकले, तो क्या आप वो काम करोगे या mining करोगे? और यहाँ पर इस टाइम पे सिचुएशन बिटकॉइन के साथ में ऐसी हो रही है कि अगर ये यहाँ पर साढ़े सत्रह हज़ार या सत्रह हज़ार डॉलर से ज़्यादा दिनों तक नीचे रहता है तो बिटकॉइन माइनर क्यों यहाँ पे बिटकॉइन को माइन करना चाहेंगे? और यही ये जो डाटा है ये वही शो करता है। डेटा बोल लीजिए, बहुत सारे लोग इसी चीज़ पे कमेंट करेंगे सर आप डेटा कह रहे हो, डेटा नहीं बोल रहे हो। ठीक है, आप हमारी इंग्लिश सुधारिए, लेकिन आप जो है चीज़ों को समझने की यहाँ ज़रूर कोशिश कीजिएगा। मैं यहाँ पे क्या कह रहा हूँ, अब प्रोडक्शन कॉस्ट तो छोड़ दो, यहाँ पे बिजली का खर्चा भी अगर नहीं निकलेगा तो कोई क्यों करेगा। और यहाँ पर इतना ताम झाम बिटकॉइन के आर आसपास चारों ओर बना हुआ है, बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशंस ने इन्वेस्टमेंट की हुई है, बड़ी-बड़ी कंपनीज ने इन्वेस्टमेंट की हुई है, इतना लाखों करोड़ों रुपया बिटकॉइन और Cryptocurrency market के अंदर जो है इस टाइम पे डला हुआ है। तो कोई चाहेगा यहाँ पर कि ये डूब जाए या बिटकॉइन अगर माइनर नहीं रहे तो नेटवर्क को संभालेगा कौन, ट्रांजैक्शन कैसे होंगी, और ट्रांजैक्शन नहीं होंगी तो बिटकॉइन सर्वाइव कैसे करेगा। इसीलिए अब बहुत सारे लोग पूछते हैं कि ये कंस्ट्रक्शन कॉस्ट कितनी पड़ती है, या ये चार्ट से आपको आइडिया लग जाएगा कि इतनी पड़ती है भैया कंस्ट्रक्शन कॉस्ट, या आप कह लीजिए इससे ऊपर अगर आपका Bitcoin Mining हो रहा है इस रेट से ऊपर आज की डेट के अंदर, ऑन एन एवरेज रेट लिया होगा ये, तो आप यहाँ पे जो है समझ लीजिए कि कुछ कमा रहे हो, नहीं तो आप अपनी जेब से लगा रहे हो। और ये जेब से कब तक लगा पाएगा कोई या माइनर, ये बड़ा सवाल है। और यहाँ पर जब भी ऐसा हुआ है, पीछे की हिस्ट्री में जब भी मैं हमने जो है इसके ऊपर वर्कआउट किया है, जब भी ऐसा हुआ है प्रोडक्शन कॉस्ट से नीचे आया है, यहाँ तो इलेक्ट्रिसिटी कॉस्ट से नीचे की बात हो रही है, जब भी इससे नीचे आया तो हमने एक रिकवरी देखी है या यहाँ इसने मेंटेन करने की कोशिश की है, चाहे वो 2020 के अंदर कोरोना के टाइम हो या 2019-18 के अंदर जब क्रैश किया था तब भी ऐसा बात सिचुएशन निकल के आई थी कि भैया कॉस्ट ही नहीं निकल रही थी। लेकिन माइनर्स यहाँ सस्टेन तभी कर पाएंगे यहाँ से रिकवरी होगी। और जितना तामझाम इसके चारों ओर हो रखा है, क्या इतनी आसानी से यहाँ पे ये गिव अप करने देंगे या पूरा का पूरा सिस्टम ख़त्म होने देंगे? आप समझिएगा शायद 99.99% नहीं। तो यही चीज़ है कि यहाँ पर $15,000 $16,000 पे खेल थोड़ा बड़ा लगता है, प्रेशर बनाया जा रहा है और यहाँ पर इन फ्यूचर आपको रिकवरी देखने को मिलेगी, या आप कह लीजिए कि एक तरह से यहाँ से नीचे जाना थोड़ा सा मुश्किल होगा, अगर होगा तो बड़ा मुश्किल ओवरऑल Cryptocurrency Mining के लिए, Bitcoin Mining के लिए होने वाला है और ये इतना आसान नहीं होगा। तो इसलिए कह रहे हैं कि यहाँ पे डू और डाई वाली सिचुएशन है। उम्मीद करता हूँ अब थोड़ा सा पिक्चर क्लियर हो गई होगी कि क्यों $15,000 या $17,000 से ऊपर हमें जल्दी ही बिटकॉइन का प्राइस देखने को मिल सकता है। और एक राहत की सांस मिली कल पंद्रह हज़ार तीन सौ चार सौ डॉलर से दोबारे से बिटकॉइन का प्राइस इस टाइम पे $16,500 चल रहा है, हज़ार डॉलर का जंप लिया। उसके दो तीन रीज़न हैं। एक तो रीज़न ये निकल के आया है, हाँ बताना ज़रूरी है, रिसर्च करनी पड़ती है, इसलिए कह रहे हैं कि भैया वीडियो को लाइक कर दिया करो। मेहनत जो है लगातार हमारी तरफ से जारी है और हम कोशिश कर रहे हैं कि जैसे ही जो भी अपडेट आए कम से कम सुबह उठते ही आपको करने की कोशिश करें, ताकि आप पूरा दिन Cryptocurrency के लिए प्लान कर सकें कि क्या करना चाहिए। टेक्निकली मैं बात करूंगा बिटकॉइन के बारे में। उम्मीद करता हूँ Etherum में भी आपने कुछ ना कुछ एंट्री ली होगी, हज़ार डॉलर के आसपास ये आया।
जेनेसिस जिसकी वजह से, या आप कह लीजिए Greyscale जिनकी वजह से सारा का सारा इशू हो रहा है कि वो डिफ़ॉल्ट कर गए। खासकर अभी जेनेसिस की बात करें उसके बारे में आ रहा है कि एक बड़ी लेंडिंग फर्म अगर डिफ़ॉल्ट कर गई या बैंक्रप्सी उन्होंने फाइल कर दी तो पैनिक हो सकता है, और इसी का पैनिक हमें पिछले दो तीन दिनों के अंदर देखने को मिला। और यहाँ पर एक एक्सपर्ट को उन्होंने बुलाया है ताकि वो जो है रिस्ट्रक्चर कर सके या बैंक्रप्सी को अवॉइड कर सके, और उस कंपनी का नाम है मॉलीज एंड कंपनी। और कैसे कैसे नाम होते हैं बाहर के देश में, हमारे यहाँ होता तो मोनिका होता, मॉलिस। तो उन्होंने जो है उनको बुलाया है ताकि इस बैंक्रप्सी को वो अवॉइड कर सकें। और यही वही कंपनी है जिन्होंने वॉयजर आपने सुना होगा, उनको बाद में रिट्राइव करने के लिए या उनके चीज़ों को संभाला था। तो उम्मीद की जा रही है कि इनके आने से थोड़ी हेल्प मिल सकती है और बैंक्रप्सी की जगह दूसरे ऑल्टरनेटिव ऑप्शंस निकल के आ सकते हैं। तो ये इसकी वजह से थोड़ी सी रिकवरी हमें देखने को मिली। साथ के साथ में Binance के सीईओ के बारे में बहुत सारी चीज़ें प्लस माइनस में बोली जा रही हैं। अभी उन्होंने एक डाटा शेयर किया, ट्वीट किया और उसके बाद में उसको डिलीट कर दिया। उससे भी बड़ा कुछ कंट्रोवर्सी हो रही है कि पहले उन्होंने किया Greyscale के लिए, फिर Coinbase के लिए, और बाद में ये सारी चीज़ें वापस जो है डाटा क्लियर नहीं था, एक्यूरेट नहीं था, उसको बाद में उनको डिलीट करना पड़ा। तो इतना कुछ चल रहा है, पता नहीं क्यों किया जा रहा है। भैया आप जो है समझिएगा, एक बड़ा एक्सचेंज बार बार कुछ ना कुछ इश्यूज यहाँ पे लेके आ रहा है। वो ये तो नहीं चाहेगा जो कि पूरी जो है मार्केट मार्केट पे डोमिनेंस दिखाता हो, डोमिनेट करता हो, और वो पूरा का पूरा चाहे कि Cryptocurrency market बर्बाद हो जाए। हो सकता है कि यहाँ पे वो मार्केट को क्लियर करना चाह रहे हैं ताकि कोई और ऑल्टरनेटिव ना बचे। और अगर ऑनलाइन वॉलेट्स की बात करें या एक्सचेंज पे ट्रेड करने की बात करें तो भैया मार्केट में एक ही नाम हो, और शायद इसी वजह से ये सारा कुछ खेल किया जा रहा हो या मार्केट में प्रेशर इंटेंशनली जो है बनाया जा रहा हो ताकि माल को इस लेवल पे बटोरा जा सके। और आने वाले टाइम के अंदर कोई हैरानी नहीं होगी कि यहाँ से पंप हो जाएगा दो तीन महीने बाद, और फिर हम यही रिग्रेट करेंगे, अरे यार पंद्रह हज़ार डॉलर पे आया था या बीस हज़ार डॉलर के नीचे अपॉर्चुनिटी थी, हमने यहाँ मिस कर दी। बहुत कुछ चलता है मार्केट के अंदर, लेकिन ये जो फैक्टर है mining वाला, हमें लगता है इसकी वजह से एक रिकवरी जल्दी आपको देखने को मिलनी चाहिए, या आप कह लीजिए यहाँ इसको सस्टेन करना चाहिए। फटाफट से टेक्निकली भी बात कर लेता हूँ बिटकॉइन को लेके। इस टाइम पे सोलह हज़ार पाँच सौ डॉलर चल रहा है और लगभग हज़ार डॉलर की रिकवरी हमने पिछले चौबीस घंटे के अंदर देखी। उसका एक फैक्टर जेनेसिस के बारे में भी था, और यहाँ पे हमने बताया mining के लिए यहाँ पे डू और डाई वाली सिचुएशन है। और अगर जैसे कि हमने कल की वीडियो में बताया था सोलह हज़ार चार सौ डॉलर को ब्रेकआउट करता है नो जो है डेली मूविंग एवरेज, उसके बाद ये टेस्ट कर सकता है लगभग सत्रह हज़ार छः सौ डॉलर, सत्रह हज़ार छः सौ डॉलर टारगेट हो सकता है। और सपोर्ट की बात करें तो इस टाइम पे दो सपोर्ट निकल के आ रही है, पंद्रह हज़ार सात सौ डॉलर और फिर निकल के आती है पंद्रह हज़ार ढाई सौ डॉलर। उम्मीद करते हैं पंद्रह हज़ार डॉलर से ऊपर ये टिका रहे। पुराना इसने जो बॉटम बनाया था अभी पंद्रह हज़ार पाँच सौ का, उसको टेस्ट किया और वहाँ से रिकवरी देखने को मिली। और रेजिस्टेंस की बात करें, अगर सत्रह हज़ार छः सौ को ये जो पार जाता है तो आपको अट्ठारह हज़ार आठ सौ से लेके उन्नीस हज़ार पाँच सौ डॉलर भी आने वाले टाइम के अंदर दिख सकता है। और ध्यान रखिएगा, ये बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो काम करते हैं नेगेटिव मार्केट के अंदर, नेगेटिविटी फैलाई जाती है ताकि माल भी बटोरा जा सके, पैनिक भी क्रिएट कर किया जा सके। और कई बार जो चेहरे जिनकी वजह से Cryptocurrency के इस टाइम पे सर्वाइव कर रही है, अगर वो कुछ उल्टी सीधी बातें कर रहे हैं तो वो समझ लीजिएगा क्यों वहाँ पे किया जा रहा है। आपको, आपको खुद आइडिया लगाना चाहिए इन चीज़ों का, ताकि इन फ्यूचर जो है आप वेल्स की तरह सोच सकें। आप आम आदमी की तरह सोचोगे तो कभी भी यहाँ पे अर्न नहीं कर पाओगे। 2017 के अंदर जब हाई गया था, फिर 2018, 19, 20 सर्वाइव करना बड़ा मुश्किल था। फिर उसके बाद आप देखो उससे पहले वाले 15, 14 वालों कैसे सर्वाइव किया होगा। सिचुएशन क्या है, थोड़ा टाइम आपको यहाँ देना है, तभी यहाँ पे आप जो है थोड़ा सा, क्योंकि हर बार लगता है कि मार्केट ख़त्म है और हर बार यहाँ पे रिकवरी देखने को मिलती है, लगता है कुछ नया हो रहा है, लेकिन घूम फिर के वही चीज़ निकल के आती है कि बिटकॉइन ने नया ऑल टाइम हाई बनाया। होगा कि नहीं होगा हमें नहीं पता, लेकिन यहाँ पर हमारी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी थी आपको चीज़ों के लिए अवेयर करना, हम वो आपके साथ में लगातार यहाँ करते रहेंगे। और उम्मीद करता हूँ Safepal के अंदर आपने एंट्री ली होगी। दो लेवल आपको बताए थे, 0.45 डॉलर और 0.51 डॉलर। यहाँ पे आपने एंट्री लेके कुछ ना कुछ एंड अभी तक प्रॉफिट में होंगे। और आने वाले टाइम के अंदर हमें लगता है कि अच्छी एंट्री अगर आपकी है तो यहाँ पे भी एक अच्छा प्रॉफिट ये कॉइन भी आपको बना के दे सकता है। और बहुत सारे और कॉइन के लिस्ट है जिस पे हम वर्कआउट कर रहे हैं, आने वाले टाइम के अंदर वो भी आपके साथ में जल्दी शेयर करेंगे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, काम की लगी होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर कर दिया ट्विटर, Telegram, व्हाट्सएप जहाँ आपका मन करे। और चैनल पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करके जाइएगा। अभी के लिए विदा लेता हूँ। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। एक मात्र आपका दोस्त पंकज। थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।